Sweden उत्तरी यूरोप में स्थित एक स्कैंडिनेवियाई देश है। ये क्षेत्रफल के हिसाब से यूरोपीय संघ का तीसरा सबसे बड़ा देश है और इसकी आबादी लगभग 10.4 मिलियन है। Sweden में एक मजबूत कल्याणकारी राज्य और उच्च स्तर का जीवन स्तर है, जिसमें अत्यधिक विकसित अर्थव्यवस्था और सामाजिक कल्याण कार्यक्रमों पर जोर है। निजी और सार्वजनिक स्वामित्व के संयोजन के साथ देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है। Sweden बड़े जंगलों, कई झीलों और लंबी तटरेखा के साथ अपनी प्राकृतिक सुंदरता के लिए जाना जाता है। देश अपने आधुनिक डिजाइन के लिए भी जाना जाता है, Sweden से आईकेए और एच एंड एम जैसे मशहूर ब्रांडों के साथ। Sweden सरकार की संसदीय प्रणाली के साथ एक संवैधानिक राजतंत्र है। देश का एक लंबा इतिहास है, जिसमें पाषाण युग में मानव निवास के प्रमाण मिलते हैं। वाइकिंग युग के दौरान Sweden उत्तरी यूरोप में एक प्रमुख शक्ति था और बाद में मध्य युग में ये हंसियाटिक लीग में एक प्रमुख खिलाड़ी बन गया। आज Sweden एक समृद्ध सांस्कृतिक विरासत वाला एक आधुनिक और विविध देश है, जिसमें संगीत, साहित्य और कला शामिल है। अक्षय ऊर्जा और पर्यावरण के अनुकूल नीतियों पर ध्यान देने के साथ देश स्थिरता के प्रति अपनी मजबूत प्रतिबद्धता के लिए भी जाना जाता है।
Sweden की एक समृद्ध और विविध संस्कृति है जो इसके इतिहास, भूगोल और सामाजिक मानदंडों से आकार लेती है। स्वीडिश संस्कृति समानता, व्यक्तिवाद और पर्यावरणवाद पर जोर देने के साथ साथ सादगी, स्वच्छता और अतिसूक्ष्मवाद की सराहना के लिए जानी जाती है। स्वीडिश संगीत का एक लंबा इतिहास रहा है और इसमें पारंपरिक लोक संगीत के साथ साथ आधुनिक पॉप और रॉक भी शामिल हैं। कुछ प्रसिद्ध स्वीडिश संगीतकारों और बैंडों में अब्बा, रोक्सैट और एस ऑफ बेस शामिल हैं। कार्यात्मकता और अतिसूक्ष्मवाद पर ध्यान देने के साथ स्वीडिश डिज़ाइन भी प्रसिद्ध है। प्रसिद्ध स्वीडिश डिज़ाइन ब्रांडों में आइकिया और वॉल्वो शामिल हैं। मीटबॉल कोटेबुलर ये छोटे अनुभवी meatball होते हैं जो आमतौर पर ग्राउंड बीफ या बीफ और पोर्क के संयोजन से बनाए जाते हैं। उन्हें अक्सर lingonberry jam और मसले हुए आलू के साथ परोसा जाता है। स्मोगसबॉर्ड यह एक पारंपरिक स्वीडिश बुफे शैली का भोजन है जिसमें विभिन्न प्रकार के ठंडे और गर्म व्यंजन शामिल हैं, जिनमें मसालेदार हेरिंग, स्मोक्ड सैल्मन, meatball, आलू और ब्रेड शामिल हैं। सिनेमन बंस, कैनल बुलर ये मीठे, दालचीनी स्वाद वाले बंस हैं जो Sweden में एक लोकप्रिय नाश्ता या नाश्ता आइटम है। Sweden के पास एक सैन्य बल है जिसे स्वीडिश सशस्त्र बल फॉसवर्शमक्टेंग के रूप में जाना जाता है, जो राष्ट्रीय रक्षा और अंतर्राष्ट्रीय शांति अभियानों के लिए जिम्मेदार है। स्वीडिश सशस्त्र बलों में स्वीडिश सेना, नौसेना और वायुसेना शामिल हैं।
स्वीडिश सेना का इतिहास 16वीं शताब्दी का है और आज इसमें भर्ती और पेशेवर सैनिकों का मिश्रण है। सेना भूमि संचालन के लिए जिम्मेदार है और इसमें कई यंत्रीकृत ब्रिगेड, साथ ही विशेष बल इकाइयाँ हैं। एस स्वीडिश नौसेना समुद्री रक्षा के लिए जिम्मेदार है और पनडुब्बियों, गश्ती नौकाओं और कार्वेट के बेड़े का संचालन करती है। नौसेना समुद्री डकैती और तस्करी से निपटने के लिए अंतर्राष्ट्रीय नौसैनिक अभ्यास और गश्त में भी भाग लेती है। स्वीडिश वायुसेना हवाई रक्षा के लिए जिम्मेदार है और लड़ाकू जेट, परिवहन विमानों और हेलीकॉप्टरों का एक बेड़ा है। वायुसेना बाल्टिक क्षेत्र में वायु पुलिसिंग मिशन जैसे अंतर्राष्ट्रीय परिचालनों में भी भाग लेती है। Sweden में तटस्थता की एक लंबी परंपरा रही है और 1814 से युद्ध में शामिल नहीं हुआ है। हालाँकि, स्वीडिश सशस्त्र बल अफगानिस्तान, माली और कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य जैसे अंतर्राष्ट्रीय शांति अभियानों में भाग लेते हैं। कुल मिलाकर, स्वीडिश सशस्त्र बल एक आधुनिक और अच्छी तरह से सुसज्जित सैन्य बल है जो राष्ट्रीय रक्षा और अंतर्राष्ट्रीय शांति प्रयासों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
Sweden में सुंदर प्राकृतिक दृश्यों, ऐतिहासिक स्थलों, संग्रहालयों और सांस्कृतिक कार्यक्रमों सहित विभिन्न प्रकार के पर्यटक आकर्षण हैं। Sweden में कुछ लोकप्रिय पर्यटन स्थल इस प्रकार हैं। Stockholm, Sweden की राजधानी Stockholm अपनी खूबसूरत वास्तुकला, जलमार्ग और सांस्कृतिक आकर्षणों के लिए जाना जाता है, जिसमें वासा संग्रहालय, स्कैनसेन ओपन एयर संग्रहालय और RoyalPalace शामिल है। गोथेनबर्ग, Sweden के पश्चिमी तट पर स्थित गोथेनबर्ग एक जीवंत सांस्कृतिक दृश्य, ऐतिहासिक स्थलों और लिजेबर्ग मनोरंजन पार्क जैसे लोकप्रिय आकर्षणों वाला एक हलचल भरा बंदरगाह शहर है। माल्मो, दक्षिणी Sweden में स्थित माल्मो एक जीवंत शहर है जो पारंपरिक और आधुनिक वास्तुकला, सुंदर पार्कों और कला दीर्घाओं के मिश्रण के लिए जाना जाता है। स्वीडिश लैपलैंड, Sweden का सबसे उत्तरी क्षेत्र, स्वीडिश लैपलैंड अपने आश्चर्यजनक प्राकृतिक दृश्यों के लिए जाना जाता है, जिसमें NorthernLights, बर्फ से ढके पहाड़ और जंगल शामिल हैं। लोकप्रिय गतिविधियों में डॉग स्लेजिंग, स्कीइंग और आइस फिशिंग शामिल हैं। गोटलैंड, बाल्टिक सागर में स्थित एक सुंदर द्वीप, गोटलैंड अपनी मध्यकालीन वास्तुकला, ऐतिहासिक स्थलों और आश्चर्यजनक समुद्र तटों के लिए जाना जाता है। Abisko national park Swedish Lapland में स्थित एबिस्को नेशनल पार्क बाहरी उत्साही लोगों के लिए एक लोकप्रिय गंतव्य है, जिसमें लंबी पैदल यात्रा ट्रेल्स, स्कीइंग और NorthernLights देखने का मौका है। स्कैन, दक्षिणी Sweden में स्थित स्कैन अपने खूबसूरत ग्रामीण इलाकों, आकर्षक छोटे शहरों और उत्कृष्ट भोजन और शराब के लिए जाना जाता है। ये Sweden के कई पर्यटन स्थलों के कुछ उदाहरण हैं जिन्हें आप देख सकते हैं।
Sweden में सरकारी नियुक्तियाँ स्वीडिश संविधान और विभिन्न कानूनों और विनियमों द्वारा शासित एक प्रक्रिया के माध्यम से की जाती हैं। Sweden के प्रधानमंत्री की नियुक्ति स्वीडिश संसद रिक्सटैग के अध्यक्ष द्वारा की जाती है। प्रधानमंत्री तब सरकार के सदस्यों की नियुक्ति करता है, जिसमें मंत्री और राज्य सचिव शामिल होते हैं। सरकार कानूनों और नीतियों को प्रस्तावित करने और लागू करने के साथ साथ देश के दिन प्रतिदिन के मामलों के प्रबंधन के लिए जिम्मेदार है। Sweden में अन्य सरकारी नियुक्तियों में विभिन्न सरकारी एजेंसियों के प्रमुख शामिल हैं, जैसे कि स्वीडिश राष्ट्रीय पुलिस, स्वीडिश सशस्त्र बल और स्वीडिश राष्ट्रीय न्यायालय प्रशासन। ये नियुक्तियाँ सरकार द्वारा की जाती हैं और उम्मीदवारों को आमतौर पर संबंधित क्षेत्र में उनकी योग्यता और अनुभव के आधार पर चुना जाता है।
Sweden में एक विविध अर्थव्यवस्था और कई प्रकार के उद्योग हैं जो विभिन्न प्रकार के रोजगार के अवसर प्रदान करते हैं। Sweden में कुछ शीर्ष नौकरियाँ इस प्रकार हैं। सॉफ्टवेयर डेवलपर Sweden में एक संपन्न तकनीकी उद्योग है और सॉफ्टवेयर डेवलपर्स देश भर में उच्च मांग में हैं। एरिक्सन, स्पॉटिफाई और कलार्ना जैसी कंपनियाँ Sweden में स्थित कई तकनीकी फर्मों में से कुछ ही हैं।
स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर Sweden की स्वास्थ्य सेवा प्रणाली को अत्यधिक माना जाता है और स्वास्थ्य देखभाल पेशेवरों जैसे डॉक्टरों, नर्सों और फार्मासिस्टों की एक मजबूत मांग है। डॉट इंजीनियर Sweden में नवाचार का एक लंबा इतिहास रहा है और इंजीनियरों की विनिर्माण, ऑटोमोटिव और एरोस्पेस सहित कई उद्योगों में उच्च मांग है। शिक्षक Sweden में शिक्षा को अत्यधिक महत्व दिया जाता है और देश भर में योग्य शिक्षकों की भारी मांग है। विपणन प्रबंधक कई स्वीडिश कंपनियाँ अपने मजबूत ब्रांडों के लिए जानी जाती हैं और इन ब्रांडों को बढ़ावा देने और विकसित करने में मदद करने के लिए विपणन पेशेवरों की अत्यधिक मांग है। डॉट वित्तीय विश्लेषक Sweden कई बड़े वित्तीय संस्थानों का घर है और वित्तीय विश्लेषकों की निवेश प्रबंधन और विश्लेषण में मदद करने की मांग है। स्थिरता विशेषज्ञ Sweden सतत विकास में अग्रणी है और ऐसे पेशेवरों की मांग बढ़ रही है जो कंपनियों और संगठनों को अधिक पर्यावरण अनुकूल प्रथाओं को अपनाने में मदद कर सकते हैं। लगभग तिरासी वर्षों की औसत जीवन प्रत्याशा के साथ Sweden दुनिया में सबसे अधिक जीवन प्रत्याशाओं में से एक है। डॉट Sweden कॉफी के प्रति अपने प्यार के लिए जाना जाता है। Sweden के लोग दुनिया के किसी भी देश की तुलना में प्रति व्यक्ति अधिक कॉफी पीते हैं। डॉट Sweden दुनिया की सबसे बड़ी भूमिगत लौह अयस्क खदान किरुना खदान का घर है। डॉट स्वीडिश भाषा में आ, ए और ओ सहित कई अद्वितीय अक्षर हैं। डॉट Sweden आइकी, एच एम और वॉल्वो सहित कई प्रसिद्ध कंपनियों का जन्मस्थान है। फ्रांस और स्पेन के बाद भूमि क्षेत्र के हिसाब से Sweden यूरोप का तीसरा सबसे बड़ा देश है। डॉट Sweden खूबसूरत प्राकृतिक दृश्यों के लिए जाना जाता है, जिसमें विशाल जंगल, झीलें और पहाड़ शामिल हैं। Dot Sweden Swedish designer furniture, fashion और वास्तुकला के प्रतिष्ठित टुकड़े बनाते हैं।
Sweden एक समृद्ध सांस्कृतिक विरासत वाला देश है, जिनमें नोबेल पुरस्कार के संस्थापक अल्फ्रेड नोबेल, फ़िल्म निर्माता इंगमार बर्गमैन और लोकप्रिय पिप्पी लॉन्गस्टॉकिंग पुस्तकों के लेखक शामिल हैं।